झारखंड के रास्ते बिहार से रेलवे एक और नई ट्रेन का संचालन शुरू करने जा रही है, जो कि विशाखापट्टनम के लिए चलेगी। एक बार फिर से इस रूट पर एक और नई सुपरफास्ट ट्रेन का संचालन शुरू होगा, जो कि वाया ओडिशा के रास्ते चलेगी। नमस्कार दोस्तों, Indian railway K R news channel में आपका स्वागत है और आज इस वीडियो अपडेट में हम बात करने जा रहे हैं इस रूट पर चलने वाली एक नई स्पेशल ट्रेन के डिटेल्स के बारे में, जो कि न केवल बिहार के यात्रियों के लिए चलेगी बल्कि झारखंड और उड़ीसा के रास्ते यह ट्रेन आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम तक चलाई जाएगी। पूरी तरह से रिजर्वेशन कैटेगरी की यह एक ट्रेन होगी और इस बार इस ट्रेन का जो जानकारी रेलवे की तरफ से अपडेट के रूप में दिया गया है, उसके अनुसार ट्रेन नंबर 08519 के साथ यह ट्रेन बिहार के दानापुर रेलवे स्टेशन से विशाखापट्टनम के लिए चलेगी। वहीं दूसरे दिशा में यह ट्रेन ट्रेन नंबर 08520 के साथ विशाखापट्टनम से दानापुर के लिए दूसरे दिशा में भी चलाई जाएगी और इसके साथ ही इस ट्रेन का बुकिंग भी चालू हो चुका है। अगर आप इस महीने सफ़र करने जा रहे हैं तो इस ट्रेन का भी सुविधा ले सकते हैं। ऐसे में ट्रेन नंबर 08519 के साथ यह ट्रेन दानापुर से बारह बजकर तीस मिनट पर दोपहर में रवाना होगी और यहां से खुलने के बाद यह ट्रेन पटना रेलवे स्टेशन को आएगी। पटना के बाद यह ट्रेन क्यूल रेलवे स्टेशन तीन बजकर बीस मिनट पर दोपहर में और यहां से रवाना होने के बाद यह ट्रेन चार बजकर चालीस मिनट पर झाझा रेलवे स्टेशन पहुंचेगी। झाझा के बाद यह ट्रेन जसीडीह पाँच बजकर बीस मिनट पर और मधुपुर छः बजकर दस मिनट पर आएगी। मधुपुर से खुलने के बाद यह ट्रेन चितरंजन, आसनसोल, आद्र, बांकुड़ा के रास्ते मिदनापुर होते हुए चलेगी, जिसमें कि हिजली, बालेश्वर, भद्रक, कटक, भुवनेश्वर, खुर्दा रोड, बालूगांव, ब्रह्मपुर, पालासा, श्रीकाकुलम, विजयनगरम के रास्ते यह ट्रेन विशाखापट्टनम 1317 किलोमीटर का सफर तय करके दूसरे दिन तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर अपना गंतव्य को जाएगी। ऐसे में दोनों ही दिशाओं में इस ट्रेन का संचालन रेलवे कर चुकी है चालू। और इसके साथ इस वीडियो का अलावे आने वाले अन्य नए ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे इस चैनल को करें सब्सक्राइब और इस ट्रेन के अलावा कोई अन्य ट्रेनों की जानकारी जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपने सवाल को मेंशन करना।